टाटा इंस्टिट्यूट आफ सोचल साइंस और अपार इंडिया ग्रूप आफ इंस्टिस्टूशन दुवारा ग्रेशन सेरेमनी कारेकरम का आयोजन दिल्ली के कॉंस्टिस्टूशन कलब में किया गया इस अफसर पर हर्याना पंजाब के पूर्व मुख्य नयादीज विज जयादी जयादी विध्या संसाँ पुर्श लगाओ से पक्षारित अचारित वर्शी ने खर्म आप इस मोके पर सलाना दिक्सान समारों में संस्ता के चात्रों को ग्रेजुशन और डिप्लोमा स्रेटिफिकेट भी दिये गए एक्षिकेट भी दर्णाद के चात्रों में स्रेटिकेट भी दिये गए एक्षिकेट गए। झाल झाल कारे करम के अंत में सभी ने अपने बात मीडिया के समक्स रखी दिखिए ये जो एक्टिविटी है ना मैं इसको नेशन बिल्डिंग एक्टिविटी बोलता हूँ क्योंकि बहुत कॉलेज श्कूल चलते हैं पर जो मीनिंग्फुल एजुकेशन है जिससे के बच्चे को पढ़ने के बाद रोजगार का साधन मिले रोजगार मिले तो देश की सबसे बड़ी समस्या वेरोजगारी है तो आपार इस चीज को पूरा कर रहा है तो वो साधुवाद के कादर है मुझे लगता है कि आज समाज के अंदर जो शिक्षा में परिवर्तन लाने की आवशकता है जिसमें शिक्षा के साथ साथ कोशल का होना अनिवारे है ताकि भारत पाँच टिलियन की एकानमी बने उस दिशा में मुझे लगता यह अपार की गतिवीदियां है यह उसी दिशा में हैं और सार्थकता पूर्न यह अपना काम कर रहे है और मुझे उमीद है आने वाले समय में इस तरह की गतिवीदियों से बारत में economic development भी होगी क्योंकि यहां पे कुशल युवा बनाने में इस प्रकार की गतिवीदियां सार्थक होगी इसलिए अच्छा काम है जो करना है अपार इंडिया समाज के हर वर्क को सर्व करना चाता है और सिक्षा, संस्कार और रोजगार इसके मूल मंत्र हैं उनको लेके आज 40,000 लोगों को 2000 से ज़्यादा कंप्रियों के अंदर प्लेस करा चुके हैं क्योंकि रोजगार एक जरूरी चीज है और संस्कार तो चाहिए चाहिए जो है अच्छे जीवन के लिए इसी काम के मिशन के मोड में काम करके हम इसको और ज्यादा आगे बढ़ाएंगे और और ज्यादा ब्रांची स्खोल कर जिससे की ज्यादा से ज्यादा युवाओं तक हम पहुंच सके क्योंकि भारत हमारा युवा देश है अपर सुढ़ देशया यौश्यादा मेरा युवा देशुंटैस्ट लेश को और चुकूइ मैं प्लाम है रोजादा है मैं रनाम शुरीआ हैनाय मीरानाना इनिम लालेद्पोर रुपस पिमिलाओ में गड़ने हे गिजिते है Sind deficit공 espírit हग जालनों कर तेखाँ 2-4, पर अभने बेशी ल सेटीं से यह काँ झाम करते इस से पच्छी के ढ़िगईलों किsaw तो बस्क्रोपों करती है and for this is a better opportunity and I have great achievement for me because I have top ranked one and I am very thankful and I am very happy for this. I am looking for big benefit out of it because this has given us skills and different kind of environment and different kind of learnings. Now all the knowledge that we again need to be converted into wisdom. As far as all the dignities have said, if it can be converted into wisdom, then only it is going to benefit to us. So now the next step is converting this all knowledge into wisdom.